नमस्कार, मैं नाजमीन खान और आप देख रहे हैं S P N nine news. Rahul Gandhi की जल्द ही संसद सदस्यता वापस आने वाली है। इसका उदाहरण कोई और नहीं, खुद राहुल गांधी देते हुए नजर आ रहे हैं। संसद में भी जाएंगे और अडानी और जेपीसी जांच की मांग भी जरूर करेंगे। आगामी चुनाव को देखते हुए, लोकसभा चुनाव और विधानसभा चुनाव को देखते हुए राहुल गांधी सक्रिय हो गए हैं। वो गुजरात भी जाने वाले हैं और कर्नाटक जा चुके हैं। कर्नाटक में उन्होंने दो जगहों पर रैली की है, जनसभा को संबोधित किया है, लोगों को आश्वासन दिया है और कांग्रेस की क्या नीतियां हैं उनको बताते हुए राहुल गांधी दिखाई दे रहे हैं। अब ऐसे में बीस अप्रैल को सूरत कोर्ट में राहुल गांधी के हक में फैसला आता है कि नहीं आता, ये बीस अप्रैल पर निर्धारित है। लेकिन इससे पहले पटना कोर्ट में भी राहुल गांधी को लेकर काफ़ी कुछ खबरें सामने आ रही हैं। राहुल गांधी पटना कोर्ट को लेकर वहां पर पेशी होनी है उनकी, लेकिन यहां पर ये सामने आ रहा है उनके वकील की तरफ से दलील रखी जा रही है कि राहुल गांधी अब हर जगह मौजूद बार-बार नहीं हो सकते हैं। अभी सूरत कोर्ट की बात की जाए तो वहां भी राहुल गांधी दो बार चले जा गए हैं। अब ऐसे में चुनावी माहौल को देखते हुए राहुल गांधी अन्य राज्यों का रुख भी कर रहे हैं। अब ऐसे में राहुल गांधी दिल्ली भी पहुंचे थे। दिल्ली में जाकर उन्होंने काफ़ी चीज़ों का लुत्फ़ उठाया, गोलगप्पे खाते हुए दिखाई दिए। यहाँ पर जो शरबत होता है, मोहब्बत शरबत जो आपको पुरानी दिल्ली में मिल जाएगा, तो उसका भी आनंद लेते हुए यहाँ पर राहुल गांधी दिखाई दिए। यानी कि कर्नाटक में जाकर वहाँ पर भावुक हो गए और जनता को संबोधित करते हुए ये आश्वासन दिया कि जल्द ही कांग्रेस की सरकार बनने वाली है। गुजरात में शक्ति प्रदर्शन करने वाले हैं और दिल्ली में अब वो यहाँ पर आम आदमी पार्टी और भारतीय जनता पार्टी को टक्कर देने वाले हैं। अब ऐसे में राहुल गांधी का आवाज़ बंद करने के लिए सूरत कोर्ट में चुनौती दी जाती है, याचिका दाखिल की जाती है पूर्णेश मोदी के द्वारा। यहाँ पर ये सारा मामला राहुल गांधी को फंसाने के लिए और वो संसद ना पहुंच सके इसलिए किया जा रहा है। लेकिन राहुल गांधी यहाँ पर डरते हुए नज़र नहीं आते हैं। कर्नाटक जाते हैं, कर्नाटक में बोलते हुए नजर आते हैं, महंगाई, बेरोजगारी, शिक्षा, तमाम मुद्दों पर काम करेंगे, अडानी का पर्दाफाश करेंगे, तमाम तरीके से यहाँ पर सहयोग देते हुए नजर आते हैं। वहीं दिल्ली में जाते हैं, गोलगप्पे खाते हैं, मोहब्बत शरबत पीते हुए नजर आते हैं, लोगों के साथ बातचीत करते हैं। आपको बता दें कि कर्नाटक में जाते हैं, जब वो नंदिनी स्टोर पहुंचते हैं वहाँ आइसक्रीम खाते हुए दिखाई देते हैं। तो ये छोटी छोटी चीज़ें करना राहुल गांधी के द्वारा और भारत जोड़ो यात्रा के दौरान राहुल गांधी का हर राज्य में दिखाई देना, ये साबित करता है कि वो जनता से कनेक्ट होना चाहते हैं, जनता से जुड़ना चाहते हैं और बखूबी जुड़ते हुए भी नजर आ रहे हैं और आगामी चुनाव में अपनी जीत हासिल इस तरह ही करते हुए नजर आएंगे। अब इस मुद्दे पर आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।